नमस्कार किसान भाईयो, देशी मुर्गी पालन में आप सभी का स्वागत है आज हम आकाश नाम के युवक की सक्से स्टोरी के उपर बातचित करेंगे आकाश पिछले दो साल से हमारे चैनल से जुड़े हुए है और अभी यह देशी मुर्गी पालन में देशी मुर्गियों का सेल और उसी तरह उन्होंने देशी मुर्गी की एग मार्केटिंग इसके उपर काम शुरू किया है और पिछले दो साल में एक अच्छी सक्से स्टोरी उन्होंने हमारे सामने रखी है आप इनका फार्म भी देख सकते हैं कि हम हर वीडियो में बोलते हैं कि एक अच्छा फ्री रेंज फार्म क्या होना चाहिए उसका एक बढ़िया उदारन उन्होंने बाकी किसानों के सामने रखा हुआ है इन्होंने खुद का दो एकड का फ्री रेंज देशी मुर्गी का फार्म डेवलप किया है जिसमें डे टाइम में यहाँ दो हजार मुर्गिया यहाँ पर खुली चरने के लिए छोड़ देते हैं और उसी तरह रात के समय में जो है अपने सेड के अंदर इन मुर्गियों को रेडिमेट फीड देते हैं इस तरह से इन्होंने पिछले दो साल में 500 मुर्गियों से शुरुवात की थी और आज इनके फार्म पर तकरीबन 2000 देशी मुर्गिया है और आज का इनका एक प्रोड़क्शन देखा जाये तो डेली तकरीबन 1000 के आसपास एक जो है इने डेली मिलते है और इसका सक्सेस्फुल मार्केटिंग जो है इन्होंने अपने बुल्धाना डिस्टिक में इनका फार्म जो है महाराष्टा में है और बुल्धाना डिस्टिक में है डिस्टिक प्लेस के नजदिक होने के कारण इन्होंने मार्केटिंग की अपोर्चेनिटी ढूण ली और एक मार्केटिंग इन्होंने बड़े पैमाने पे शुरू किया है इसमें खास करके हम जो बताते हैं कि रिटेल मार्केटिंग होना ज़रूरी है तो रिटेल मार्केटिंग के उपर उन्होंने फोकस किया है और खुद के स्टॉल जो है उन्होंने अलग-अलग जगह पे लगाया है जहां पे डेली एक स्टॉल पे यहां 200 से लेकर 300 एग जो है यहां सेल करते है एग सेल करने के लिए उन्होंने पैकिंग जो बनाई है वो भी बहुत ही बहतरीन बनाई है क्योंकि हम जब मार्केटिंग करते हैं तो हर एक बात हमें ध्यान रखनी होती है और इसी कारण युनोंने एक अच्छा पैकिंग जो है अंडे के लिए उन्होंने बनाया हुआ है और इसमें यहां 6 अंडे और 12 अंडे से रखे पैकिंग करके यहां सेल करते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि यह जो एक प्रोडक्शन हो रहा है यह फ्री रेंज में हो रहा है तो इसका टेस्ट जो है वह भी बहतरीन पाया गया है और जो कस्टमर एक बार इनसे जुड़ जाते हैं वह बाद में उनके साथ जुड़े रहते हैं अभी यह सोच रहे हैं कि इन अन्डों का जो है होलसेल मार्केटिंग करने का और उन्होंने अच्छे का से जिड़ पास बड़े शहर है नागपूर है अमारस्टा में बॉंबे है पुना है तो यहां पर अभी यह चेक कर रहे हैं कि फ्री रेंज में जो एक प्रोडक्शन मिलता है वह शहरों में कैसे पहुंचाया जाए और उन लोगों को कैसे क्वालिटी एक जो है वह प्रोवाइड किये जाए इसके उपर इनका काम चल रहा है और इसमें हम हमारे चैनल के माद् किते हैं तो कस्टरमर साटिस्फाई होता है और इसके कारण हमें एक अच्छा रेट जो है वो भी हमारे प्रोडक्शन मिलता है तो आज देखा जाए तो यह एक बर्ड तकरीबन त्री हंड्रेड रूपीज में यहां बेशते है और उसी तरह रिटेल में एक का सेल जो है य इनको बड़ी मांग रहती है इस कारण रेट जो है हम अच्छे पा सकते है तो जिन लोगों को इनके साथ जुड़ना है और एक देशी मुर्गी पालन में खास करके एग प्रोडक्शन में काम करना है अंडा उत्पादन अंडा मार्केटिंग में काम करना है वह इनके साथ जुड़ सकते हैं इनका नंबर में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप वहां से नंबर लीजिए इनके साथ बाच्छित कीजिए और अपना खुद का भी देशी मुर्गी पालन का व्योसाई जो है वह शुरू कीजिए तो आज हम यहां पर रुपते हैं आपकात।